नमस्कार प्यारे स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल Letsdiscuss में। प्यारे स्टूडेंट, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Class 10 का विषय हमारा हिंदी होगा और ये कार्यपत्रक संख्या 72 है जो कि एटीन्थ ऑफ दिसंबर सॉरी जनवरी 2022 के लिए है। तो प्यारे स्टूडेंट, आज का वर्कशीट है अभ्यास पुनरावृत्ति, यानी हम रिवीजन करेंगे। तो विद्यार्थी यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे और कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम इसका कविता पाठ यानी उत्साह एवं अट नहीं रहे हैं से कुछ प्रश्नों के माध्यम से हम अभ्यास एवं पुनरावृत्ति करेंगे, जिसमें हम पहले देख रहे हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को। जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जन्म अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था और ये उनकी मृत्यु जो है ना 15 अक्टूबर 1961 में हुआ था, ठीक है। और हमने ये भी बताया था जो इनका जन्म बंगाल में हुआ था, लेकिन ये मरे थे, ये अपना जीवन जो है ना ज़्यादातर जो व्यतीत किए ये इलाहाबाद में किए, ठीक है। और ये जन्म स्थान बंगाल महिषादल राज्य है। और काव्य रचना इसकी परिमल है, नीतिगाय, अनामिका है, तुलसीदास है, कुकुरमुत्ता है, अनिमा है, आप अप्सरा है, बेला है और नए पत्ते, आराधना और रचना है, ठीक है। अब इसमें आपको ये देखना है जो इस कविता के सौंदर्य को बढ़ाने के लिए कभी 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 अलंकार का प्रयोग करता है, जिसमें कविता और अधिक सुंदर एवं प्रभावशाली बन जाता है। अलंकार दो तरह के होते हैं, एक तो शब्द अलंकार होते हैं और एक अर्थ अलंकार होते हैं, ठीक है। शब्द अलंकार यानी शब्दों को विशेष तरीके से प्रयोग करने पर सौंदर्य उत्पन्न करने वाले शब्द शब्द अलंकार कहलाते हैं। जबकि शब्दों के अर्थ के कारण सौंदर्य उत्पन्न करने यानी शब्दों के अर्थ के कारण जब आप सौंदर्य उत्पन्न करने वाले जो शब्द है उसको अर्थ अलंकार कहते हैं, यानी उसमें अर्थ छुपा होता है, ठीक है। अब आप बता सकते हैं यहाँ पे जो है ना, जब किसी प्राकृतिक वस्तु या घटनाओं का घटना का वर्णन मनुष्य की तरह किया जाता है तो वहाँ पर मानवीय अलंकार होता है, यानी प्राकृतिक घटनाओं का जो मनुष्य वर्णन जो है ना मनुष्य यानी इंसानों को रिलेट करके किया जाता है तो मानवीकरण अलंकार होता है। अब इसमें आपको ये देखना है डियर स्टूडेंट, कविता के संदेश और भावार्थ को हम पिछले कार्यपत्रक में समझ चुके हैं और आज हम इस कविता से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम समझेंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए, घेर घेर घोर गगन में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे प्यारे बच्चों आपका जो आंसर हो जाएगा अनुप्रास अलंकार हो गया, ठीक है, क्योंकि ये शब्दों की पुनरावृत्ति है, ठीक है, इस लेकर के। उत्साह कविता में बादलों को नवजीवन वाले क्यों कहा गया है? क्योंकि बादल गर्मी से त्रस्त धरती के तप को शांत कर लोगों में नवजीवन व चेतना का प्रसार करता है और बादलों की गर्जना, ये गर्जना है, ठीक है, जीवन में छाई निराशा को दूर कर आशा का संचार करती है और वह समाज में क्रांति का बिगुल फूंकती है, इसीलिए बादलों को नवजीवन वाला कहा गया है।
ठीक है, आई होप प्यारे स्टूडेंट आपको ये क्लियर है। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है, अनुप्रास अलंकार से आप क्या समझते हैं? तो जब किसी काव्य को सुंदरता बनाने के लिए किसी वर्ण की बार बार आवृत्ति होती है तो उसे हम अनुप्रास अलंकार कहते हैं। और इसका आप एग्जाम्पल यहाँ देख ही लिए हैं, घेर घेर घोर गगन में, ठीक है, अर्थात अनुप्रास अनुप्रास अलंकार है जिसमें काव्य की क्या है, बार बार रचना है, यानी आवृत्ति है, यानी रिपीटेशन है। मानवीकरण अलंकार को किसी उदाहरण से समझाइए। तो मानवीकरण अलंकार जो कि हमने अभी अभी बताया प्यारे स्टूडेंट, मानवीकरण अलंकार यानी जब किसी प्राकृतिक वस्तु या घटनाओं का वर्णन मनुष्य की तरह किया जाता है तो वह मानवीकरण अलंकार होता है। तो चलिए हम इसमें हम आपको बताते हैं इसे अच्छे तरीके से। देखिए, मटबेली का सखियां से आंख लड़ाने में मानवीय क्रियाओं का आरोप है। और लोने लोने बेघने चने क्या बने बने इठलाते हैं, हौले हौले होली गा गा घुंघरू पर ताल बजाते हैं। अर्थात यहाँ पर घने पर होली गाने, सज धज कर इतराने और ताल बजाने में मानवीय क्रियाओं का आरोप है। ठीक है, अब देखिए इसमें हम ये देखेंगे तो या ये इस क्वेश्चंस का आंसर पूरा होता है। और गतिविधि है जो कि बेहद ही आसान है, इस गतिविधि को आप यूं कर लोगे, ठीक है, कम से कम आठ पंक्तियों की अपने मन में से किसी कविता का निर्माण कीजिए और उसमें से अलंकार बताइए। तो कोई कविता आप लिखिए और उसमें से अलंकार बता दीजिए, ठीक है। तो देखिए डियर स्टूडेंट, अगर आपको लगता है ये वीडियो हेल्पफुल है तो इसे जरूर लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर कर लीजिए, ठीक है, ताकि मुझे भी अच्छा लगेगा। डियर स्टूडेंट, आप लोग अगर Like Share Subscribe करते तो मज़ा आता है मुझे, ठीक है, क्योंकि मैं खुश होता हूँ। और दूसरी बात यह है डियर स्टूडेंट, आप टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो लीजिए, ठीक है, चलिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।